Karnataka state की जो mop up round की counseling का अनाउंसमेंट हुआ है, जिसका कि counseling शेड्यूल रिलीज कर दिया गया है, उस counseling में किस कॉलेज में टोटल कितनी सीट वैकेंट है, यानी जो seat matrix है available for mop up round counselling of Karnataka state, out of state candidates की जो ओपन मेरिट की सीट होती है वो किन कॉलेजेस में, यानी किन प्राइवेट कॉलेजेस में ओपन मेरिट की कितनी सीट अवेलेबल है। इसके साथ साथ उन सभी प्राइवेट कॉलेजेस में और गवर्नमेंट कॉलेजेस में जो Karnataka के स्टेट के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए कितनी सीट अवेलेबल है, बताएंगे कंप्लीट डिटेल आपको इस छोटे से वीडियो में। Guys, medical private seat matrix of mop up round of Karnataka state authority के ए की ओर से एक दिन पहले 23 तारीख को seat matrix release की गई है Karnataka स्टेट अथॉरिटी की ओर से डिफरेंट कॉलेजेस की। MBBS Colleges के लिए अगर हम मेडिकल कॉलेजेस की बात करें, वहाँ पर प्राइवेट कॉलेजेस में स्पेशली अगर हम बात करें कि प्राइवेट कॉलेजेस में कितनी सीट अवेलेबल है, खासकर ऐसे स्टूडेंट जो Karnataka के बाहर से बिलोंग करते हैं और mop up round में कहीं ना कहीं वो पार्टिसिपेट करके एक सीट ग्रैब करना चाहते हैं प्राइवेट कॉलेजेस में, then guys here is the complete details of the vacant seat available in different private colleges of Karnataka state for mop up round of Karnataka. NEET under graduate MBBS admission के लिए AMC Bangalore, यहाँ पर ओपन कैटेगरीज के लिए जो सीट अवेलेबल है वो 9 है। किम्स बेंगलोर में 13 seat, MS Ramaiah medical college Bangalore में 18 सीट, KBNIMS Gulbarga में 12 सीट और इसके अलावा बेंगलोर का MBJMC जो कॉलेज है यहाँ पर 6 सीट अवेलेबल है। VIMS RC Bangalore में 18 सीट, AJIMS Mangalore 8 seat, SJMS Bangalore यानी सेंट जॉन्स मेडिकल कॉलेज यहाँ पर ओपन कैटेगरीज के लिए टोटल सीट अवेलेबल 9 है। बहुत ही अच्छा चांस है ऐसे कैंडिडेट जिनको कि फर्स्ट या फिर सेकेंड राउंड में अलॉटमेंट SJMC नहीं हुआ था, यानी Saint John's medical college allot नहीं हुआ था, उनके लिए काफ़ी अच्छे चांसेस हैं कि mop up round में उन्हें मिल सकता है। SBMC Chitradurga यहाँ पर 13 सीट अवेलेबल है। AIMS Vellore Mandya district में 26 सीट, AAMC Vijayanagar में 13 सीट, बागलकोट SNMC में 30 सीट्स, धारवाड़ का जो मेडिकल कॉलेज है प्राइवेट वहाँ पर 16 सीट अवेलेबल है। MRMC Kalaburagi यहाँ पर टोटल 9 सीट अवेलेबल है। रायचूर जो मेडिकल कॉलेज है NMC Raichur यहाँ पर 10 सीट, FMIMER Mangalore में 3 सीट अवेलेबल है। KVGMC यहाँ पर टोटल 16 सीट अवेलेबल है। JJMMC Davangere district यहाँ पर टोटल 10 सीट, SSIMS में 18 सीट, SGIMS Bangalore में 18 सीट, SIMRC Mangalore में 14 सीट और TSMC Shimoga में 13 सीट्स अवेलेबल है। टोटल अगर अवेलेबल ओपन सीट कैंडिडेट्स की हम बात करें then guys total 425 seats available है डिफरेंट स्टेट के स्टूडेंट्स के लिए जो कि पार्टिसिपेट करना चाहते हैं mop up round में और जो कि शेड्यूल के हिसाब से 25 तारीख से वहां पर रिपोर्टिंग करेंगे। ऐसे स्टूडेंट्स के लिए जो टोटल सीट अवेलेबल है वो 425 MBBS में।
Karnataka के स्टेट में। ये कंप्लीट seat matrix थी। इस seat matrix को अगर आप पीडीएफ के तौर पे डाउनलोड करना चाहते हैं गाइस, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसको अटैच किया जा रहा है। नेक्स्ट के वीडियोस में mop up round में ऑल इंडिया कोटा के थ्रू जो एम्स के कॉलेजेस है वहां पर मिनिमम किस रैंक और किस मार्क्स पर एडमिशन हुआ, डिफरेंट कैटेगरीज के स्टूडेंट्स के लिए, प्लस बीएससी नर्सिंग और बीडीएस में क्या रहा कट ऑफ, उसके बारे में बताएंगे। आप Medica Wing के साथ बने रहिए। चैनल पहली बार विजिट कर रहे हैं, अभी तक आपने इसको सब्सक्राइब नहीं किया, इसको सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि फ्यूचर के जो अपडेट्स हैं neet 2021 की counseling प्लस 2022 के एग्जामिनेशन को लेकर वो आपको नॉन स्टॉप मिलते रहेंगे। Thank you for watching Medica Wing, thanks a lot.